तो hello SOSE Learners, आज इस चैनल पे मैं आपको इसमें सारी चीज़ बताऊंगा। कई बच्चों की कमेंट्स भी आई हैं कि जो ये वाली stem की बुक है, stem की तैयारी कैसे करनी है। आपको जैसा कि मैं शॉर्ट में बता भी चुका हूँ कि, अ, <coughs> करीब एक या डेढ़ महीना रह गया है एग्जाम के लिए, और इसका टाइम टेबल भी बताऊंगा। वीडियो, वीडियो को एंड तक देखना, और इसी बुक का मैं सिलेबस भी बताऊंगा आपको। तो वीडियो को एंड तक देखना और काफ़ी अच्छे से बताऊंगा। और आप मेरे को ये भी बता देना कि, आ, किसी एक बच्चे का कमेंट भी आया था कि सर साइंस भी पढ़ा दो। देखो साइंस तो मैं पढ़ा दूंगा, ऐसी कोई बात नहीं है, और ऐसी पढ़ाऊंगा मज़ा ही आ जाएगा आपको। बस वीडियो को ध्यान से देखना और मुझे बता देना। देखो शॉर्ट्स में अगर टॉपिक क्लियर करूं तो बेटर रहेगा, क्योंकि देखो मैं ऑफलाइन भी पढ़ाता हूं, मेरा सेंटर है मंडोली में, तो थोड़ा लेट हो जाता है। वीडियो के लिए मैं माफ़ी चाहता हूं कि थोड़ी सी लेट हो जाती है, लेकिन वीडियो आएंगी ज़रूर, और अब मैं जल्दी जल्दी वीडियो बनाना चालू करूँगा। तो इस बुक को स्टार्ट करते हैं, आ जाओ फिर बुक के अंदर। अपनी बुक ये वाली लेके बैठो। इसमें मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक टिक लगा रहा हूँ। <clears throat> इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन से हैं जो एग्जाम में आने वाले हैं और कौन कौन से आपको प्रिपेयर करना है विद टाइम टेबल। वीडियो को एंड तक देखना। चलो स्टार्ट करते हैं। तो इस वाली बुक में <coughs> ये अपनी आर गुप्ताज की बुक है ये। इसमें देखो सबसे पहले कंटेंट खोल लो आप, ये वाला आपको दिख रहा होगा, जूम करके दिखा दो। इस वाले कंटेंट को खोल लो। कंटेंट में क्या देखना है आपको, सिंपली देखो, मटेरियल एबिलिटी टेस्ट। इसमें आपको क्या करना है, वर्बल वाले में देख लीजिए आप, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स भी बताऊंगा। और सिलेबस देखो क्या है, इस बुक को है ना आप पढ़ो अच्छे से, पूरा पूरा पढ़ो। और इसके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैं आपको बता रहा हूँ जो एग्जाम में आने वाले हैं अधिकतर, ठीक है। तो इसमें देखो odd one out, odd one out हो गया, एनालॉजी, एनालॉजी है, इसको कर लेना। ऑड वन आउट है वो काफी इंपॉर्टेंट है, उस पर आईपी लिख लेना, ठीक है, ऐसे जैसे मैंने लिख लिया आईपी, तो इंपॉर्टेंट है, ऑड वन आउट कर लेना। और कोडिंग, डिकोडिंग और सिंबलिक, देखो इसमें तुम्हारे लिखे हुए हैं, करना तो आपको सब कुछ है, लेकिन ज्यादा आपको किसको तैयारी करनी है, वीडियो को लंबा नहीं करूंगा मैं। देखो ये मिसिंग नंबर्स पे आप इंपॉर्टेंट लिख लो, मिसिंग नंबर्स बहुत आते हैं इसमें, ठीक है। मिसिंग नंबर करोगे तो आप अच्छे से मार्क्स को गेट कर सकते हो, ठीक है। और अब यहाँ पर मैंने एक टिक लगा रखा है इसमें, तुम्हारा ये डायरेक्शन सेंस, डायरेक्शन सेंस किस तरीके से होगा एक बार देख लीजिएगा आप, ये वाला है ना, डायरेक्शन सेंस हो गया। और cube and dice, cube and dice के बारे में भी काफ़ी अच्छे से तैयार कर लेना, ये आपकी रीजनिंग है, ठीक है। क्यूब एंड डाइस काफ़ी अच्छे से तैयार करना। और बाकी इसका <coughs> क्यूब का बेसिक मैं बता सकता हूँ शॉर्ट में, है ना। देखो अगर मैं सभी चीज़ इसमें पढ़ाने लग जाऊँगा, पढ़ा तो मैं आपको ये पूरी बुक दूंगा, लेकिन क्या है ना अब टाइम नहीं मिल पाता, तो इसी वजह से Maths पे ही थोड़ा फोकस कर रहा हूँ। बाकी साइंस का भी मैं आपको बताऊंगा, चिंता मत करना आप बिल्कुल भी, और ऐसे ऐसे से रिलेटेड जानकारी आपको मिलती रहेगी। तो अब क्या है, देखो नॉन वर्बल में आ जाओगे तो सबसे पहले आप क्या करना, वाटर इमेज को पढ़ना। Water image odd one out तो आप पढ़ ही लोगे, वाटर इमेज को जरूर पढ़ना, इसके क्वेश्चंस काफी ज्यादा आते हैं। और मिरर इमेज के, वाटर इमेज और मिरर इमेज पर इंपॉर्टेंट लगा लो। और हो गया आपका डायग्रामेटिक पजल।
डायग्रामेटिक पजल्स हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको इसको भी आपको पढ़ना है, ठीक है। अरे पढ़ डालो यार इनको फटाफट। और <coughs> देखो टाइम ज़्यादा नहीं है, अभी मैं टाइम टेबल भी बताऊंगा, पहले मैं आपको बता दूं कि इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या है, क्योंकि पहले इंपॉर्टेंट टॉपिक पता चलने चाहिए, उसके बाद टाइम टेबल तो होता ही रहेगा ना। टाइम टेबल आप बनाना फिर। <coughs> देखो अब साइंस पर आ जाते हैं भाई, साइंस तो I love science. अब साइंस की बात करें तो देखो इसमें <coughs> आप मोशन एंड फोर्स पढ़ना। मोशन एंड फोर्स मैंने इस पे क्यों लगाया, देखो साइंस पूरी इंपॉर्टेंट है, स्टेम में आप जा रहे हो, साइंस साइड का पूरा हिसाब किताब होता है इसमें। तो फिजिक्स में आपको मोशन एंड फोर्स इसलिए पढ़ना है क्योंकि इसके अंदर होते हैं फॉर्मूलाज, ठीक है। मोमेंटम का फॉर्मूला हो गया है ना, और बाकी वर्क पढ़ लेना, मोमेंटम का फॉर्मूला और बाकी जो फॉर्मूला होते हैं, ठीक है, डिस्टेंस निकालने का, तो इसमें फॉर्मूला से रिलेटेड है ना बेस ज़्यादा आते हैं क्वेश्चंस, तो इसीलिए मोशन एंड फोर्स जरूर पढ़ना। और आपका ये अगला वाला है, ये देखो साउंड और ये सब तो आप पढ़ ही लोगे। Source of energy, source of energy ये भी जरूर पढ़ना। देखो आ, सिंपल सा है, इनको पढ़ना जरूर है आपको। देखो नॉलेज बहुत ज़्यादा मिलने वाली है आपको इससे, ठीक है, नॉलेज बहुत ज़्यादा मिलने वाली है। अब अगला वाला जो टॉपिक है हमारा केमिस्ट्री। केमिस्ट्री के अंदर आपको सिर्फ ज़्यादा कुछ तैयार नहीं करना है। देखो आप state of matter, state of matter तैयार रखो, इससे रिलेटेड है ना क्वेश्चन ज़्यादा सॉल्व किया करो, गूगल पे सर्च करो और बाकी सीरीज देखो, और क्या नाम है तुम्हारा, बुक तो है ही आपके पास ये वाली, ठीक है। स्टेट ऑफ मैटर ये सबसे ज़्यादा आपको पढ़ना है, स्टेट ऑफ मैटर और structure of an atom. Structure of atom पढ़ोगे, एटम का स्ट्रक्चर आप जानते हैं, एटम के अंदर क्या क्या होता है, तीन होते हैं ये, है ना, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। वैलेंसी पढ़ लेना इसकी, ठीक है, और मैटर के बारे में पढ़ लेना, स्टेट, सॉलिड, लिक्विड, गैस होती है, ठीक है। और मतलब अब ध्यान से पढ़ना है इसको, और अगर जो आपको ज़रूरत पड़े ना इस बुक में तो एडवांस है ही थोड़ा अपना एनसीईआरटी, नाइन्थ की एनसीईआरटी, भले ही आप छठी में हो लेकिन आपका जो गोल है वो बहुत बड़ा है। आपको क्या करना है, SOSE में एडमिशन लेना है तो आपको सिंपली पढ़ना पड़ेगा। ये मत सोचो कि यार नाइन्थ की बुक है मैं कैसे पढ़ूंगा, ऐसा कुछ नहीं होता। स्टडी इज स्टडी, आप नाइन्थ की पढ़ो, ट्वेल्थ की पढ़ो या छठी की पढ़ो, बात एक ही है। English तो उसी में ही लिखी होनी है ना, या कहीं और से उतर के आएगी। तो सिंपली आपको ये पढ़ना है नाइन्थ की बुक में स्ट्रक्चर ऑफ एटम, अगर जो यहाँ ना मिले ना, बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है, है ना। और बाकी ये तो मैं ऑफलाइन पढ़ाता हूँ, ऑनलाइन में अगर जो आपको देखो पूरा चैप्टर तो लगभग लगभग ही करा दूंगा, लेकिन आप है ना मेरे को मैसेज कर देना कौन सा टॉपिक क्लियर करना है, मैं शॉर्ट में छोटी वीडियो में आपको क्लियर करना चाहूँगा, ठीक है। और देखो केमिकल रिएक्शन हो गया तुम्हारा, केमिकल रिएक्शन भाई ये तो अलग ही बातचीत है इसकी। केमिकल रिएक्शन हो गया, बैलेंसिंग अनबैलेंसिंग, देख रहे हो, मतलब कि जब आपका गोल इतना बड़ा है ना तो मेहनत भी आपकी बहुत बड़ी होनी चाहिए। आप हमेशा इस बात को ध्यान रखना। अब देखो केमिकल रिएक्शन और इक्वेशन, ये करीब करीब टेंथ का टॉपिक है ये, मैं तो टेंथ में पढ़ाता हूँ, पहला चैप्टर है, ठीक है। मतलब अगर आपको टेंथ की बुक भी उठानी पड़े ना तो उसे भी उठा लेना, लेकिन आपको क्या करना है, सिलेक्शन लेना ही है किसी भी हालत में। कितने कितना टाइम बच रहा है, डेढ़ महीना बच रहा है, ज़्यादा लेट मत करो और अपना करना हो। एसिड बेसिस हो गए, देखो ये केमिस्ट्री में है ना काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है। एसिड बेसिस कौन से होते हैं, अल्कलाइन क्या होते हैं, इन सबको पढ़ लेना और अच्छे से पढ़ना। बस टॉपिक बता देना कौन सा एक्सप्लेन करना है, मैं जरूर एक्सप्लेन करूंगा उसको, ठीक है। और देखो पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट, ये रे 118 पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट। अरे टेंथ की बुक रखी है क्या वहाँ पे?
पता नहीं।
टेंथ की बुक पता नहीं यार, रखी नहीं होगी, इनको याद कर लेना। सबके एटॉमिक नंबर हो गए भाई। देखो एग्जाम तो ये थोड़ा है ना आने वाला है, तो ज़्यादा टफ नहीं होगा।
सही रखी
देखो पढ़ने वाले के लिए ना कुछ टफ नहीं होता, आप मेहनत करो, मेहनत का फल आपको ज़रूर मिलेगा, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, मेटल नॉन मेटल पढ़ लेना, मेटल की है ना सारी प्रॉपर्टीज पढ़ लेना, फिजिकल प्रॉपर्टी और केमिकल प्रॉपर्टी दोनों पढ़ लेना, मेलिएबिलिटी, डक्टिलिटी और तुम्हारी सोनोरस हो गई, good conductor, good conductor of electricity है ना, poor conductor of electricity, not poor conductor of electricity, हाँ।
हटा दो नीचे से नीचे से नीचे
तो अब क्या देखो, कार्बन एंड इट्स कंपाउंड, दसवीं का टॉपिक है ये, बाकायदा मैं बता रहा हूं आपको, दसवीं के टॉपिक हैं, मैं आपको बता रहा हूं ध्यान से पढ़ने हैं ये। अगर आपको आप अपनी एनसीईआरटी बुक्स में ना मिले ना तो दसवीं की बुक उठा लेना, कार्बन एंड कंपाउंड चैप्टर नाम है, ठीक है। बहुत ही आसान है, बहुत ज़्यादा है। कोवेलेंट बॉन्डिंग होती है इसकी, कोवेलेंट बॉन्डिंग हिंदी में आबंध बोलते हैं इसको। पढ़ाया मैंने अभी अभी टेंथ को, तो अगर आप इस पे वीडियो चाहते हो तो आप मेरे को है ना कमेंट में ज़रूर बता देना, मैं वीडियो बना दूंगा आपके लिए। देखो आपका सिलेक्शन होना चाहिए, मेरे को इसी बात की सबसे ज़्यादा खुशी होगी कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा ना, मेरी ज़िंदगी सफल है और मेरी ये वीडियो सफल है जो आप देख रहे हैं अभी बैठ करके। वीडियो को पूरा देखना, अभी छोड़ना नहीं है बिल्कुल भी, आगे भी और भी इंपॉर्टेंट बताने वाला हूँ मैं। अब आ जाते हैं हम बायोलॉजी पे, इसकी तो बात ही अलग है बायोलॉजी। अच्छा जरा कमेंट में बताओ किस किस को बायोलॉजी बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। मुझे तो बहुत बढ़िया लगती है बायोलॉजी और मैं तो इसी में सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट रखता हूँ। और चैप्टर का नाम भी बता देना कौन से में इंटरेस्ट रखते हो सबसे ज़्यादा है। कई बच्चों का तो रिप्रोडक्शन हो जाएगा। <laughs> चलो हाँ भाई, तुम्हें कौन सा पसंद है चैप्टर है? <laughs> चलो कोई नहीं, आप comment box में बताना। ये, ये दो, दोनों लड़के नहीं बता रहे हमारे, ये इनके मन में कुछ खोट है। <laughs> ये नहीं मानेंगे। तो अब देखो बायोलॉजी में आपको क्या करना है, सेल के बारे में काफी अच्छे से पढ़ना है आपको। सबसे पहली बात है सेल। हमारी जो बॉडी है सेल पर टिकाऊ है। हमारी बॉडी क्या है, सेल से ही बनी है, तो सेल पे ही टिकाऊ है भाई। सेल के बारे में अच्छे से पढ़ना है आपको। प्रोटोप्लाज्म पढ़ लेना, टिश्यू, टिश्यू के सारे टाइप्स पढ़ लेना, आपके कौन से सिंपल परमानेंट टिश्यू है ना, और तुम्हारे मेरिस्टेमेटिक टिश्यू हो गए, टिप्स पे होते हैं ये, है ना। किसका कॉल आ गया, एक मिनट यार।
देखो अब यहाँ देखो इसमें क्या है, टिश्यू पढ़ लेना, टिश्यू के बारे में है ना, देखो सारी चीजें पढ़ना है। ये टिश्यू पिश्यू ज्यादा अगर जो आपको नॉलेज लेनी है ना तो टेंथ की बुक में और नाइन्थ की बुक में, नाइन्थ की बुक में ज्यादा इसके बारे में टिश्यू का एक पूरा पर्टिकुलर चैप्टर दे रखा है, है ना। मतलब देख रहे हो ना आपकी, मतलब दिल्ली गवर्नमेंट ने आपको देखो सब कुछ फ्री मिलेगा और इतनी टॉप क्लास स्टडी मिलेगी, तो इसके लिए मेहनत तो करनी पड़ेगी ना, है ना। अब मैं ये नहीं बोलूंगा मेरा भाई <laughs> ठीक है। और इसमें हो गया तुम्हारा अ, अगला वाला हो जाएगा life process. Life process is also important. Life process में आपका पूरा आ जाता है ये, मतलब कि आपका जो भी ऊपर से लेके नीचे तक का। देखो सिंपली है ना, आप यहां से स्टार्ट करो, मतलब सर से स्टार्ट करो लाइफ प्रोसेस में पूरा का पूरा अपना बिल्कुल एड़ी तक पढ़ो। सर से कैसे स्टार्ट होता है हमारा ये वाला जो न्यूरो सिस्टम होता है ये, है ना, न्यूरो सिस्टम होता है, और फिर अपना इधर आ जाता है ब्यूकल कैविटी, है ना, इधर फिर ये ईसोफेगस आ जाता है हमारा, फिर स्टमक, पैनक्रियाज, इनके अंदर इनके यूजेस क्या क्या हैं, स्टमक के अंदर कौन सा एसिड पाया जाता है, मतलब सारी चीजें करो और एमसीक्यूज सॉल्व करते रहना, सारे एनसीईआरटी के सारे एमसीक्यू सॉल्व कर दो, इसके भी कर दो, है ना। और कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, ये चैप्टर टेंथ के हैं, ये साफ साफ अभी अभी पढ़ा के आ रहा हूँ मैं, पिछले हफ्ते ही पढ़ाया मैंने ये, जो अभी आज तो संडे है। एक्चुअली क्या होता है ना, मैं संडे को ही वीडियो बना पाता हूँ क्योंकि संडे को ही टाइम मिल पाता है, और तुम्हारे सर के ऊपर भगवान की इतनी अच्छी कृपा है कि पूरा दिन पढ़ाता हूँ मैं, आपका ही सपोर्ट है मुझे सबका, और बाकी मैं आपके लिए भी पूरा पूरी कोशिश करूंगा पढ़ाने की। और कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन है और रिप्रोडक्शन, <clears throat> रिप्रोडक्शन, हाँ ये चैप्टर तो काफ़ी अच्छा है, आधे बच्चों को तो इसकी नॉलेज ही नॉलेज होती है बहुत ज़्यादा, है भाई। तो रिप्रोडक्शन पढ़ लेना अच्छे से, ठीक है। और हेरिडिटी एंड इवोल्यूशन और डिसीजेज, डिसीजेज के बारे में पढ़ लेना, फुल फॉर्म पढ़ लेना, और टीबी की फुल फॉर्म क्या होती है, ट्यूबरक्लोसिस, ठीक है। और ज़्यादातर है ना फुल फॉर्म्स याद रखना, ठीक है, जितनी आप फुल फॉर्म्स याद रखोगे अच्छा रहेगा। एग्जाम में फुल फॉर्म्स भी पूछी जाती हैं, एक आधी फंस गई तो यार एक आधा नंबर तो बढ़ेगा ना आपका। और एंट्रेंस तो आपको देना ही है, एंट्रेंस के लिए ही तैयारी कर रहे हैं हम लोग, यहाँ पर बता रहे हैं आपको, ठीक है, अच्छे से तैयारी करनी है आपको। अभी वीडियो खत्म नहीं हुई है, आगे और बढ़ते हैं मैथमेटिक्स की तरफ। अब मैथमेटिक्स में क्या है भाई, देखो मैथमेटिक्स है ना पढ़ने वालों के लिए तो बहुत ज़्यादा ईजी है, है ना। देखो सवाल करो, एक बार नहीं हो रहा तो दस बार करो। मैथमेटिक्स में क्या है देखो, आ, मैं आपका इंपॉर्टेंट बता देता हूँ आपको इसमें। एक तो ये हो गया तुम्हारा सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम। एक बच्चे का मैसेज आया सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम, इसके बारे में बता दो। सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम के बारे में <coughs> क्वेश्चन सॉल्व कराएंगे और क्या, बाकी इंट्रोडक्शन तो इसका भी एकदम झकास वाला बनाएंगे, जिस जो आप जीरो से हीरो बन जाओगे, ठीक है। अब सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम कर देना, इसका रियल नंबर में सारे के सारे कर लेना, रैशनल इरैशनल कौन से होते हैं, ठीक है। और पॉलिनोमियल का मैं बता ही रहा हूँ आपको, वीडियोस मिल रही होंगी, बताओ कि उनकी वीडियोस कैसी आ रही है, पॉलिनोमियल की वीडियो है जो सवाल समझ में आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, सारी चीज़ें मुझे बताओ, कमेंट में बात किया करो, हर एक बच्चे का रिप्लाई करूंगा मैं, है ना।
हर एक बच्चे का रिप्लाई करूंगा, रात को करना ही क्या होता है यार, रिप्लाई करना होता है। <clears throat> अब क्या देखो, linear equation in two variables, ये वाला भी कर लेना, linear equation in two variables हो गया। और अरिथमेटिक प्रोग्रेस एपी काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, देख लो टेंथ के टॉपिक दे रखे हैं यार, घबराने कोई जरूरत नहीं है, पढ़ोगे तो सब कुछ होगा, ठीक है, पढ़ोगे तो सब कुछ होगा। और बाकी मेरे को है ना आप टॉपिक बता देना यार, मैं है ना कराता रहूंगा साइंस वाइंस के, तो मैथ का तो मैं करा ही रहा हूँ, है ना। और देखो ट्रिगोनोमेट्री हो गया, ट्रिगोनोमेट्री वही साइन कोस थीटा कोसेक, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ठीक है।
वाइट वाइट वाले बटन पे धीरे से दबा।
अब इसमें ट्रायंगल्स के बारे में ज्यादा पढ़ना है आपको, ट्रायंगल्स हो गया, ट्रायंगल्स और ज्योमेट्रिक कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन के बारे में अच्छे से पढ़ लेना, और पेरीमीटर एरिया, ये टॉपिक्स हैं कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मीन मीडियन मोड पे भी थोड़ी नज़र मार लेना, ये भी इजी है। एवरेज होता है मीन का मतलब, तो स्टैटिस्टिक्स मतलब कि Maths में तो आपका हो जाएगा, काफ़ी अच्छे से हो जाएगा, तो इसको अच्छे से तैयार करना है। देखो ये वाला हो गया आपका सिलेबस पूरा, और मैंने इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको बता दिए है। आपसे ये मेरी सबसे ज़्यादा रिक्वेस्ट है कि यार देखो चैनल को जितना हो सके ना उतना शेयर करो, वीडियो को देखो पूरा पूरा, और चैनल को सब्सक्राइब करो यार, सब्सक्राइबर्स बढ़वाओ, अपने सर को सपोर्ट करो यार, है ना। और आप कर भी रहे हो support, thank you for that. जो भी आपका कंफ्यूजन है आप comment box में करो, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपके सारे डाउट्स को मैं क्लियर करूं। कमेंट में रिप्लाई भी आप देख रहे होंगे कि रिप्लाई आपको टाइम टू टाइम कंटिन्यूसली मिल रहे होंगे, ठीक है। देखो मेरी तो लाइफ सारे स्टूडेंट्स के लिए या आप जैसों के लिए, ठीक है। <clears throat> तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और वीडियो को लाइक करनी है। इस वीडियो को शेयर करो जितने जितना हो, पूरे इंडिया को एकदम एजुकेटेड बना देंगे गजब वाला, ठीक है। SOSE में सबका एडमिशन करवाना है, ठीक है। और मस्ती से करो अपनी तैयारी, और कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब देखो सिलेबस की जो वीडियो है, अब जो मतलब सिलेबस तो बना दिया ना, हाँ, टाइम टेबल SOSE का टाइम टेबल कैसे होगा, आप है ना ये, ये वाली वीडियो देख लेना आप, इसमें टाइम टेबल आपको इस, इस वीडियो पे क्लिक करना मिल जाएगा, किस तरीके से आपको प्रिपरेशन करनी है डेढ़ महीने के अंदर अंदर, और अच्छे से तैयारी करेंगे। Thank you, जय हिंद, जय भारत।